Hello everyone, welcome to my YouTube channel. हम लोग Mathematical Logic चैप्टर पढ़ रहे थे। जैसा कि आपने मैंने पहले दो वीडियोस में Exercise 1.1 हमने किया है, Exercise 1.2 किया है। आज हम लोग उसी में Exercise 1.3 करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स, Exercise 1.3 भी बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीवियस एक्सरसाइज की तरह। इस एक्सरसाइज में हम क्वांटिफायर्स के बारे में बात करेंगे, क्वांटिफायर्स के टाइप्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसी से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें आता है। आगे चल के हम converse, inverse and contrapositive statements के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ हम स्टेटमेंट को डुअल करना है वो भी पढ़ेंगे, और लास्ट में हम नेगोशिएशन भी करने वाले हैं। तो नेगेशन और ये सारे क्वांटिफायर्स, कन्वर्स, इनवर्स और कॉन्ट्रापॉजिटिव से हर साल एक ना एक क्वेश्चंस आते भी हैं। इस एक्सरसाइज में मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कौन से क्वेश्चंस, अ, कौन से कौन से ईयर्स में आए हैं, तो जिससे आपको चीज़ों को समझना और भी आसान हो जाएगा। I hope आपने मेरे पहले वीडियोस को देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो प्लीज़ उसको देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि मैं मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, ताकि मैं इसी तरह और भी वीडियोस बनाता रहूं। साथ ही साथ अपने फ्रेंड सर्कल्स में भी बता दीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिले। ओके, तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। तो जैसे पहले क्वांटिफायर्स, क्वांटिफायर्स होता क्या है? क्वांटिफायर्स बेसिकली एक तरह का सिंबल्स होता है जो कि डिनोट करने के लिए ग्रुप ऑफ वर्ड्स या तो फ्रेज को, ठीक है, बहुत सारे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को या फ्रेज को डिनोट करने के लिए होता है। जैसे आपने सिमिलैरिटी का सिंबल देखा होगा, ठीक है, हमने अभी एंड का सिंबल देखा, और का सिंबल देखा, नेगेशन का सिंबल देखा। उसी तरह क्वांटिफायर्स भी एक तरह का ग्रुप ऑफ वर्ड्स को सिंबल से डिनोट करने के लिए काम आता है। ये क्वांटिफायर्स दो तरह का होता है। पहला होता है यूनिवर्सल क्वांटिफायर। यूनिवर्सल क्वांटिफायर को हम ऐसे देते हैं, ठीक है, उल्टा ए एक तरह से बोल सकते हो। अगर ये ए है तो इस तरह का उल्टा स्टेटमेंट ए, इसको हम बोलते हैं यूनिवर्सल क्वांटिफायर, ठीक है। ये सिंबल ये क्या कहलाता है? ये stands for all values of all values of, ठीक है, मतलब सारे वैल्यूज को ऐसा डिनोट करता है। कौन सा सिंबल? ये यूनिवर्सल क्वांटिफायर का, and is known as universal quantifier. हम इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लो एक सेट है जिसके अंदर 1 2 3 ऐसे एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो हम लेंगे let P such that universal quantifier x belongs to A, मतलब x ऐसा नंबर है जो कि 4 से छोटा है। देखिए यहाँ पे लिखा है ना x स्मॉलर देन 4, तो x ऐसा नंबर है जो कि 4 से छोटा है। तो क्या इस सेट में कोई भी नंबर चार से बड़ा है क्या? नहीं है, सारे के सारे चार से स्मॉल ही है ना, तो यहाँ पे वही दिया है। Here the statement P uses the quantifier for all. ये पी क्या दिया है? क्वांटिफायर्स फॉर ऑल, मतलब ए के सारे वैल्यूज के लिए, ए के सारे वैल्यूज के लिए। जैसे कि स्टेटमेंट इज ट्रू, सही है ना, क्योंकि यहाँ पे जो भी एक्स है वो सारे वैल्यूज क्या है, फोर से स्मॉलर है, इसीलिए स्टेटमेंट क्या दिया गया है, true. If and only if each and every element of set A satisfies the condition. तो यहाँ पे हमारा जो एग्जाम्पल है वो ये कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रू। और अगर एक भी वैल्यू जैसे कि चार से बड़ा होता, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे फाइव भी लिख देता तो फाइव लिख देता तो क्या हो जाता, यहाँ ये कंडीशन सेटिस्फाई होता क्या, नहीं होता ना, इसीलिए हमारा तब स्टेटमेंट क्या हो जाता, फॉल्स हो जाता। समझ में आया आप लोग को? तो इसको हम वो क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल क्वांटिफायर। इसी तरह अब हम नेक्स्ट के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर। एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर को हम उल्टा ई करके बोल सकते हैं, जैसे कि ई को ऐसे देते हैं ना, तो इसका एग्जैक्टली अपोजिट ऐसा। तो ये देखो ये सिंबल दिया है। अब ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है देयर एग्जिस्ट। देयर एग्जिस्ट मतलब एटलीस्ट एक एग्जिस्ट, ऐसा there exist is known as existential quantifier. इसको हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया है कंसीडर ए, ए के अंदर क्या क्या है, फोर, फोर्टीन, सिक्सटी सिक्स, सेवेंटी, ऐसे नंबर्स दिए हैं। पी तो existential quantifier x belongs to A, x belongs to A such that x is an odd number. तो यहाँ पे जो पी दिया गया है वो एक्स ये बिलोंग करता है कि ए के एटलीस्ट कोई भी स्टेटमेंट क्या हो, मतलब कोई भी एलिमेंट क्या हो, ऑड नंबर। तो क्या यहाँ पे कोई ऑड नंबर है? नहीं है ना, तो this statement is true if at least, if at least, तो ये स्टेटमेंट कब ट्रू होता, एटलीस्ट एक एलिमेंट सेटिस्फाई करता कंडीशन। तो x is an odd number and is false otherwise. तो गिवन स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है ना, क्योंकि हमारे पास जो भी सेट में नंबर्स थे, कौन से कौन से नंबर थे, फोर था, फोर्टीन था, सिक्सटी सिक्स था और सेवेंटी थे। ये सारे के सारे नंबर क्या है, ऑड नंबर, इवन नंबर है, सारे के सारे क्या है, इवन नंबर है। तो इसलिए क्या होगा, गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, false, as none of the elements set A satisfy the condition. Condition क्या था कि ऑड नंबर होना चाहिए, लेकिन हमारे पास जो नंबर है वो सारे क्या है, इवन नंबर है। ठीक है, तो आई होप आपको एग्जिस्टेंशियल भी एग्जाम्पल के साथ समझ में आया होगा। आगे हम क्या पढ़ेंगे, आगे डुअल है। तो डुअल को हम क्या बोलते हैं, तो डुअल पे जाने से पहले हम पहले क्वांटिफायर्स के एग्जाम्पल को सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन दिया है आपके टेक्स्ट बुक का Exercise 1.3 का। ये एक्सरसाइज, ये क्वेश्चन है ना, देखो टू अक्टूबर 2013, 2014, मार्च 2017, तो ये तीन साल इस क्वेश्चन से आ चुका है। क्वेश्चन नंबर वन से टाइप के सम्स आ चुके हैं, ठीक है। तो इसमें क्या दिया है, if A three five seven nine eleven twelve इतने एलिमेंट्स ए में है, determine the truth value of each of the following. Truth value determine करना है। तो पहला क्वेश्चन क्या दिया है, अब ये देख रहे हो if there exist है ना, तो एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर है जिसमें x belongs to क्या है, A, such that x minus eight equals to one, x minus eight equals to one. तो एग्जिस्टेंशियल में क्या होना चाहिए, एटलीस्ट एक कंडीशन तो सेटिस्फाई होना चाहिए, तभी हमारा स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो x minus eight equals to one दिया है, अभी इसमें से हम नंबर लेंगे, किसमें से, ए में। देखो अगर मैं थ्री माइनस फाइव कर दूँ तो थ्री माइनस फाइव क्या होगा, ये हमारा एक तरह से माइनस फाइव हो जाएगा ना, थ्री माइनस एट किया तो माइनस फाइव हो जाएगा। वैसे अगर फाइव माइनस एट किया तो वो भी क्या हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। तो अगर मैं नाइन ले लूँ, नाइन, तो नाइन माइनस एट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा ना, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है ना। अगर मैं ए में से एक्स की वैल्यू जो कि नाइन ले लूँ तो नाइन माइनस एट क्या हो जाएगा, वन, तो ये कंडीशन हमारा क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है। तो इसीलिए हम लोग क्या लिखेंगे, for x equals to nine, x minus eight equals to x की जगह पे अब नाइन डाल दो, तो नाइन माइनस एट क्या हो जाएगा, वन, नाइन माइनस एट क्या हो गया, वन। तो इसलिए जो x की वैल्यू नाइन है किसमें से, ए में से, वो क्या सेटिस्फाई कर रही है, वो इस कंडीशन को क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। इसीलिए हमारा स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया। इसीलिए हमारा स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू, ठीक है। अब इसी तरह दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। Existential x belongs to A such that x square is less than zero, x square less than zero, मतलब इनमें से x की कोई भी वैल्यू का स्क्वायर अगर हम लेंगे तो वो सब वैल्यू क्या होगी, लेस देन जीरो। तो ऐसी कोई भी वैल्यू है क्या यहाँ पे, नहीं होगी ना, क्योंकि देखो अगर थ्री का स्क्वायर वो भी नाइन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये सब के सब पॉजिटिव नंबर्स आएंगे ना, और सारे नंबर्स क्या है, जीरो से बड़े हैं, तो इसीलिए हमारा एक्स का ये जो कंडीशन है ये क्या होगा, फॉल्स होगा, ठीक है। अब इसी तरह इसमें भी देख लेते हैं, एग्जिस्टेंशियल है जहाँ पे x belongs to ए है such that three x plus eight is greater than forty, तो three x plus eight greater than forty ये कंडीशन के लिए इसी में से हमने क्या लिया, ट्वेल्व लिया। तो अगर मैं यहाँ पे ट्वेल्व सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ थ्री की जगह, तो ट्वेल्व थ्री का कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। थर्टी सिक्स प्लस एट कितना हो गया, थर्टी सिक्स प्लस एट हो गया फोर्टी फोर ना, जो कि फोर्टी से क्या है, बड़ा है, जो कि फोर्टी से क्या है, बड़ा है। तो इसलिए कंडीशन क्या कर रही है, सेटिस्फाई कर रही है। अभी इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर मान लो मैंने इलेवन लिया होता तो इलेवन लिया होता तो क्या होता, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री होता, और थर्टी थ्री प्लस एट क्या होता, वो भी फोर्टी वन होता, तो फोर्टी वन भी फोर्टी से बड़ा हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे ये कंडीशन भी क्या है, सेटिस्फाई, तो इसलिए हमारा स्टेटमेंट क्या रहेगा, ट्रू। तो इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्रू, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वांटिफायर समझ में आए होंगे और इससे रिलेटेड एग्जाम्पल समझ में आया होगा, ठीक है।
तो अब क्वांटिफायर के बाद हम डुअल में जाते हैं। डुअल काफ़ी आसान है स्टूडेंट्स। डुअल में क्या है, two compounds statements S one and S two are said to be duals of each other if one can obtain from the other by interchanging. इसका मतलब क्या, अगर आपके स्टेटमेंट में एंड दिया है तो एंड को मैं किससे इंटरचेंज कर दूंगा, और से कर दूंगा, या वाइस वर्सा, मतलब अगर और दिया होगा तो उसको हम एंड कर सकते हैं। तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, डुअल्स बोलते हैं। इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, डुअल्स बोलते हैं। इसी तरह अगर मान लो स्टेटमेंट आपका यहाँ पे देखो टी दिया है, टी मतलब होता है टॉटोलॉजी, उसका मतलब क्या है, ट्रू, जो लास्ट एक्सरसाइज में हमने पढ़ा है। सी मतलब क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्शन, मतलब सारे सिंबल क्या होते हैं, सारे स्टेटमेंट क्या होते हैं, फॉल्स होते हैं। तो अगर फिर इसी तरह मैं ट्रू को किससे रिप्लेस कर सकता हूँ, टॉटोलॉजी को किससे रिप्लेस कर सकता हूँ, कॉन्ट्राडिक्शन से, और वाइस वर्सा कॉन्ट्राडिक्शन को टॉटोलॉजी से, ठीक है। तो एंड को और से इंटरचेंज करना है और टॉटोलॉजी को कॉन्ट्राडिक्शन से, इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, डुअल बोलते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब इसी रिलेटेड हम सम्स भी कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, डुअल का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, ये भी दो बार आ चुका है इससे रिलेटेड क्वेश्चन, एक बार मार्च 2014 में आया है और एक जुलाई 18 में आया है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन दिया है आपको पी और फिर ब्रैकेट है क्यू एंड आर। तो अभी और का, अभी और का डुअल क्या होगा, एंड हो गया, हमने इंटरचेंज कर दिया। उसी तरह इस एंड का डुअल क्या हो गया, और हो गया। बस आपको यही करना है, ठीक है। फिर से रिपीट कर देता हूँ, ये और दिया था, इसको हमने क्या लिख दिया, एंड। उसी तरह ये एंड दिया था, इसको हमने क्या लिख दिया, और। बस इसी को हम डुअल बोलते हैं, ठीक है। अब इसी तरह सेकंड क्वेश्चन देख लो, पी और क्यू, फिर एंड दिया है, फिर वापस ब्रैकेट में आर और एस। तो हमने और की जगह क्या कर दिया, एंड से इंटरचेंज कर दिया। एंड से किसको इंटरचेंज कर दिया, और को। उसी तरह इस और को किससे इंटरचेंज कर दिया, एंड से। बस इसी को डुअल बोलते हैं। अगर मान लो ऐसे ही क्वेश्चन नंबर एक और है जिसमें देखो सी दिया है, मतलब कॉन्ट्राडिक्शन होता है, ये और है, फिर ब्रैकेट में पी एंड और फिर ब्रैकेट में क्यू और आर और ब्रैकेट क्लोज, फिर कर्ली ब्रैकेट क्लोज। तो अब क्या करेंगे, कॉन्ट्राडिक्शन की जगह किससे रिप्लेस करोगे आप, टी से इंटरचेंज करोगे, मतलब टॉटोलॉजी से। और को एंड से कर दिया, ये एंड था इसको और से कर दिया, ये और था इसको एंड से कर दिया, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर से रिपीट कर देता हूँ, एंड को किससे इंटरचेंज करना है, और से। उसी तरह और को किससे इंटरचेंज करना है, एंड से। और टॉटोलॉजी को किससे इंटरचेंज करना है, कॉन्ट्राडिक्शन से, ठीक है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम अपने नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ सब चलते हैं। अब जो आपका नेक्स्ट है वो है converse, inverse and contrapositive statements. ये क्या होते हैं, अगर मान लो if P, ये किसका सिंबल है, इंप्लाइज का ना, Q is given that it's, इसका कन्वर्स क्या हो जाएगा, तो जो भी स्टेटमेंट उसको इंटरचेंज कर दो, मतलब क्यू यहाँ पे बाद में है और पी पहले है ना, तो कन्वर्स मतलब क्या होता है, क्यू पहले आ जाएगा और पी बाद में आ जाएगा। समझ में आ रहा है आपको, जो कनेक्टिविटी है इंप्लाइज, इसमें पी पहले है क्यू बाद में है, तो इसका कन्वर्स क्या हो जाएगा स्टेटमेंट का, क्यू पहले आ जाएगा और पी बाद में आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह बस इसको ऐसे इंटरचेंज करना है।
ठीक है, कन्वर्स मतलब जो भी स्टेटमेंट दिया है उसको आप इंटरचेंज करो, क्यू को पी से और पी को क्यू से। उसी तरह अब एक बार कन्वर्स हो गया, अब इसी का इन्वर्स। अब इन्वर्स मतलब क्या होता है, जो स्टेटमेंट दिया था उसी का नेगेशन, मतलब पी का नेगेशन ऑफ पी, क्यू का नेगेशन ऑफ क्यू, इसको हम क्या बोलते हैं, इन्वर्स। मतलब जो भी स्टेटमेंट दिया होगा उसके आगे नेगेशन लगा लेंगे, वही उसका क्या हो जाएगा, इन्वर्स हो जाएगा। ठीक है, अब उसी तरह कॉन्ट्रा पॉजिटिव है, तो कॉन्ट्रा पॉजिटिव में क्या करना है आपको, जो भी इन्वर्स दिया है उसी का उल्टा, इन्वर्स का उल्टा, मतलब यहाँ पे नेगेशन ऑफ पी क्यू क्या था लास्ट में है, उसको हमने पहले लिख दिया, नेगेशन ऑफ पी पहले है, इसको हमने लास्ट में लिख दिया। ठीक है, फिर से रिपीट कर देता हूँ, जो स्टेटमेंट दिया होगा उसको पहले इंटरचेंज कर दो, सेकंड को फर्स्ट से, फर्स्ट को सेकंड से, वो हमारा कन्वर्स हो जाएगा। उसी गिवन स्टेटमेंट को आप नेगोशिएशन लगा दो, वो आपका इन्वर्स हो जाएगा, और उसी इन्वर्स वाले को इंटरचेंज कर दो, वो आपका हो जाएगा कॉन्ट्रा पॉजिटिव। बस ये सिंपल सा चीज़ है, इसी को समझने के लिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल है यहाँ पे पी क्या बता रहा है, Smita is intelligent, Q Smita will join medical, ऐसा स्टेटमेंट दिया है आपको। तो पहले इसका क्या करोगे आप, कन्वर्स निकालोगे। कन्वर्स कैसे निकालोगे, पहला स्टेटमेंट क्या है, पी ना, स्मिता इज इंटेलिजेंट, और दूसरा क्या है, स्मिता विल ज्वाइन। तो पहले हम क्या लिखेंगे, क्यू लिखेंगे ना, तो हम क्या लिखेंगे, if Smita will join medical then she is intelligent, क्योंकि ये इंप्लाइज है ना, इंप्लाइज मतलब क्या होता है, इफ देन होता है ना। तो यहाँ पे स्मिता विल ज्वाइन मेडिकल क्या था, बाद में था, तो उसको हमने क्या लिख लिया, पहले लिख दिया। तो if Smita joins medical then she is intelligent. अब इसी का कॉन्ट्रा पॉजिटिव आप इनवर्स कैसे लिखोगे, इसका इनवर्स कैसे लिखोगे इस स्टेटमेंट का, दोनों को नेगोशिएशन करना है, मतलब स्मिता इज इंटेलिजेंट है तो हम क्या लिखेंगे, स्मिता इज नॉट इंटेलिजेंट, वो आपका नेगोशिएशन ऑफ पी हो जाएगा। स्मिता विल ज्वाइन मेडिकल, उसको क्या लिखोगे, then Smita will not join medical, या आप लिखोगे then she will not join medical. समझ में आया, Smita will not join medical, negation हो गया। ठीक है, अब हमको क्या लिखना है, कॉन्ट्रा पॉजिटिव, मतलब कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होता है, इसी इनवर्स का उल्टा। इनवर्स में पहले क्या लिखा है, बाद में क्या लिखा है, she will not join medical, तो उसको हम क्या लिखेंगे, पहले लिखेंगे। मतलब कैसे लिखेंगे, if Smita does not join medical then Smita is not intelligent, then Smita is not intelligent. ठीक है, थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे ग्रामर का भी ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब देखिए इसी तरह आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, जिसमें क्या दिए पूछा है, find write converse, inverse and contrapositive of the following statement. पहले इसमें क्या दिया क्वेश्चन, और ये वाला याद होगा, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन कब कब आए हैं, मार्च 2015 में आया है, जुलाई 16 में आया है, जुलाई 17 में आया है और मार्च 2018 में भी आया है। तो ये भी इसी तरह इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन क्या है, if x is smaller than y, मतलब y is greater than x, then y square is greater than x square, x y belongs to R. ठीक है, तो हमको क्या करना है, हम पहले क्या लिखेंगे, ये वाला है ना इफ, तो क्या लिखा हमने, y ग्रेटर देन x।
क्यू को क्या लिया, y square greater than x square, ठीक है, दोनों रियल नंबर को है। तो गिवन स्टेटमेंट क्या है, पी इंप्लाइज क्यू है। गिवन स्टेटमेंट क्या है, पी इंप्लाइज क्यू है ना, इफ और देन है ना। अब इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव, अब पहले कन्वर्स लिखोगे, कन्वर्स में क्या लिखोगे आप, क्यू को पहले लिखोगे और पी को बाद में। तो देखो यहाँ पे वही लिखा है, क्यू को पहले लिख दिया, पी को बाद में लिख दिया, ये क्या हो गया, कन्वर्स। तो उस इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा, y square, if y square is greater than x square then y is greater than x, ठीक है। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन पहले क्या था, y greater than x then only y square greater than x square. हमने उसका कन्वर्स क्या निकाला कि y square greater than x square then only y is greater than x, तो ये हो गया कन्वर्स, ठीक है। अब इसका इनवर्स क्या करोगे, इसी स्टेटमेंट का इनवर्स क्या करोगे, नेगोशिएशन लगाना है ना आपको। तो क्या हो गया इसका negation, negation of P implies ऐसे ही रहेगा और नेगोशिएशन ऑफ क्यू। नेगोशिएशन का मतलब क्या हुआ, y यहाँ पे ग्रेटर है तो उसका उल्टा क्या होगा, y is not greater और equal to x, y is not greater. यहाँ पे यही चीज़ आपको ध्यान में रखना है, अगर यहाँ पे ग्रेटर का सिंबल है तो आप इसका नेगेशन क्या करोगे, मतलब इसका इन्वर्स क्या करोगे, ग्रेटर का स्मॉलर करोगे और इक्वल टू भी लगाओगे। जैसे यहाँ पे खाली, यहाँ पे खाली ग्रेटर का सिंबल था ना, इक्वल टू का सिंबल तो है नहीं, तो इसका इन्वर्स में क्या करोगे, आपको स्मॉलर का भी सिंबल लगाना है और इक्वल टू का भी सिंबल लगाना है, ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। तो इन्वर्स में क्या लिखोगे आप, negation of P implies negation of Q. तो क्या करोगे आप, जो स्टेटमेंट वाई ग्रेटर दिखाया था किसको आप ग्रेटर दिखाओगे, एक्स को, एक्स इज ग्रेटर और इक्वल टू वाई। साथ ही साथ यहाँ पे वाई स्क्वायर ग्रेटर दिखाया था ना, इसमें हम क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर ग्रेटर और इक्वल टू वाई स्क्वायर, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया इनवर्स। अब इसी का कॉन्ट्रा पॉजिटिव कैसे करोगे, एग्जैक्टली इनवर्स का अपोजिट। इनवर्स का अपोजिट मतलब नेगोशिएशन ऑफ क्यू को क्या लिखोगे पहले और नेगोशिएशन ऑफ पी को क्या लिखोगे बाद में। तो इसको हम पहले लिखेंगे, मतलब क्या लिखोगे हम, x square greater और equal to y square then x greater और इक्वल्स टू वाई, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। इसी तरह एक और सिंबल, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। क्या दिया है यहाँ पे, a family becomes literate if the women in it is literate, ठीक है। मतलब फैमिली लिटरेट हो जाती है अगर वहाँ की महिलाएं, उस फैमिली की महिलाएं भी क्या होगी, पढ़ी लिखी होगी। तो पी क्या दिया है हमारा, फैमिली बिकम्स लिटरेट, इसको हमने क्या लिखा, women in a family is literate को पी लिख दिया, वुमेन इन अ फैमिली को लिटरेट को पी लिख दिया। क्यू क्या लिख दिया, फैमिली बिकम्स लिटरेट, ऐसा लिख दिया हमने, ठीक है। तो वुमेन इन अ फैमिली को पी माना और फैमिली बिकम्स लिटरेट को क्यू माना। तो इस स्टेटमेंट का कन्वर्स क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, क्यू हम पहले लिखेंगे और पी बाद में लिखेंगे, क्यू हम पहले लिखेंगे और पी बाद में लिखेंगे। तो कैसे लिखोगे, if family becomes literate then women it is in literate, ठीक है। बस हमने गिवन स्टेटमेंट का क्या किया, उल्टा किया।
अगला क्या है, इनवर्स। इनवर्स में आपको पता ही है क्या करना है, जो भी पी इंप्लाइज क्यू है ना, इसको क्या करोगे, पी की जगह पे नेगेशन ऑफ पी, क्यू की जगह पे नेगेशन ऑफ क्यू, ठीक है। तो कैसे लिखोगे, if the women in the family is not literate then family does not become literate. मतलब दोनों ही स्टेटमेंट पे हमने क्या लगाया, नॉट नॉट लगा दिया, बस वो क्या हो गया हमारा इनवर्स। अब इसी का कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टूडेंट कैसे करोगे, नेगेशन ऑफ क्यू को पहले लिखोगे और नेगेशन ऑफ पी को बाद में लिखोगे। मतलब ऐसे नेगेशन ऑफ क्यू पहले इंप्लाइज नेगेशन ऑफ पी बाद में। मतलब क्या हो गया, फैमिली is not literate ना, इसको हम बाद में लिखेंगे, किसको पहले लिखेंगे, family does not, then family does not become literate. तो यहाँ पे family does not become literate then the women in the family is not literate. तो वुमेन को हम बाद में लिखेंगे और फैमिली को हम पहले लिखेंगे, ठीक है। इसी तरह थोड़ा साइंस से भी रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे है, if voltage decreases the current then current decreases, if voltage increases, if voltage increases then current decreases. पहले क्या लिखेंगे, पी को क्या दे दोगे, वोल्टेज इंक्रीजेस, क्यू को क्या दे दोगे, करंट डिक्रीजेस। तो लिखोगे कैसे, इफ दिया ना, इफ और देन, तो हम लोग पी को क्या ले लेंगे, वोल्टेज इंक्रीजेस, करंट डिक्रीजेस को क्यू ले लिया और इफ देन का सिंबल लगा दिया। कन्वर्स क्या होगा एग्जैक्टली इसका उल्टा, मतलब क्यू पहले पी बाद में। तो कैसे लिखोगे, क्यू पहले पी बाद में लिखा इंप्लाइज में, तो क्यू मतलब क्या था, करंट डिक्रीजेस ना, तो हम क्या लिखेंगे, if current decreases then voltage increases. समझ में आया। और इनवर्स कैसे करोगे, इसी चीज का नॉट, तो if voltage does not increase then current does not लिखेंगे, करंट डज नॉट इंक्रीज, ठीक है। अब कॉन्ट्रा पॉजिटिव आपको समझ में आ गया होगा, इसी का क्या करना है, हमें उल्टा करना है, मतलब नेगेशन ऑफ पी क्यू को पहले लिखेंगे और नेगेशन ऑफ पी को बाद में लिखेंगे। समझ में आया, ठीक है। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट भी समझ में आ गया होगा। अब ये लास्ट कंसेप्ट इस एक्सरसाइज का बचा है स्टूडेंट, लास्ट टाइप का क्वेश्चन जिसको हम बोलते हैं write the negation of the following, write the negation of the following. ये क्वेश्चन के टाइप्स के भी न्यूमेरिकल कब कब आया है देख लो, 2016 में आया है, जुलाई 17 में आया है, मार्च 18 में आया है, मार्च 19 में भी आया है और इस साल भी आया है मार्च 2022 में, जो अभी एग्जाम खत्म हुआ है उसमें भी आया है, ठीक है। तो याद रखो ये भी क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो इसमें क्या करना है हमें, अगर ऐसा दिया है स्टेटमेंट आपको x plus eight greater than eleven दिया है और दिया है five minus three equals to six, तो दो तरह के स्टेटमेंट दिए। पहले को हम क्या लेंगे, पी मान लेंगे, मतलब पी किसको माना, x plus eight greater than eleven को, y minus three equal to six को क्या मान लिया, क्यू। तो इसके हिसाब से कंजक्ट यहाँ पे जो ज्वाइन करने वाला चीज़ है वो क्या है, और है ना, तो हमने इसको पी लिखा, और है तो इसलिए मैंने और लिख दिया और इसको तो मैंने क्या दे दिया, क्यू दे दिया, ठीक है। तो हमको नेगेशन निकालना है, क्या निकालना है, नेगेशन। तो ये हमारा गिवन स्टेटमेंट है। अब गिवन स्टेटमेंट का नेगेशन क्या होगा, पी का नेगेशन क्या होता है, ये पूरे को ब्रैकेट कर दो और बाहर नेगेशन लगा दो, बस यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, यही हमारा आंसर।
यही हमारा आंसर हो जाएगा। कैसे? पी और क्यू था, मतलब इसको पी लिया और का सिंबल लगाया और क्यू। अब इसको हमें नेगेशन करना है तो पूरे ब्रैकेट के बाहर क्या कर दो, नेगेशन लगा दो। नेगेशन लगा दिया तो यहीं पे आपका आंसर खत्म नहीं हो रहा है। अब आपको ब्रैकेट ओपन करना है। ब्रैकेट ओपन करोगे तो क्या होगा, ये नेगेशन है तो पी का क्या होगा, मल्टीप्लाई करोगे तो नेगेशन ऑफ पी हो जाएगा। इसी नेगेशन को और का नेगेशन क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। याद रखो और का नेगेशन क्या होता है, एंड होता है। उसी तरह एंड का नेगेशन क्या होगा, और। अब इसी नेगेशन को क्यू के साथ भी करोगे तो देखो नेगेशन ऑफ क्यू, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया। समझ में आया? फिर से रिपीट करता हूँ। ये हमारा स्टेटमेंट था पी और क्यू। नेगेशन निकालना है तो नेगेशन मतलब क्या होता है, इसके आगे नेगेशन लगाओ। तो नेगेशन लगाया तो क्या हो जाएगा, इस ब्रैकेट को ओपन करो, ओपन करेंगे तो पी क्या हो जाएगा, नेगेशन ऑफ पी। वैसे ही और का क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। और का नेगेशन क्या होता है, एंड। और क्यू का नेगेशन क्या होगा, नेगेशन ऑफ क्यू, ठीक है। तो अब नेगेशन ऑफ स्टेटमेंट को कैसे लिखोगे आप, एक्स प्लस एट क्या था वो, ग्रेटर देन इक्वल था ना, ग्रेटर देन इलेवन था, उसका उल्टा क्या होगा, ग्रेटर का सिंबल क्या हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, x plus eight less than और इक्वल टू इलेवन, ठीक है। वैसे ही y minus three equal to six था तो क्या करेंगे, नॉट इक्वल्स टू सिक्स, समझ में आया, नॉट लगा देंगे, ये हमारा नेगेशन हो गया। I hope आपको एग्जाम्पल समझ में आया होगा। और क्लैरिफाई करने के लिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो ये आपके क्वेश्चन का, आपके टेक्स्ट बुक का थर्ड क्वेश्चन है। Quadrilateral is a square if and only if it is a rhombus. याद रखो कनेक्टिविटी क्या है यहाँ पे, इफ एंड ओनली इफ। तो क्वाड्रिलेटरल इज अ स्क्वायर को हमने क्या ले लिया, पी, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल इज अ रोम्बस को क्या ले लिया हमने, क्यू, ठीक है। तो स्टेटमेंट को कैसे लिखोगे सबसे पहले तो क्वाड्रिलेटरल इज अ स्क्वायर था तो स्क्वायर को हमने पी ले लिया। फिर क्या है, इफ एंड ओनली ना, इफ एंड ओनली का मतलब क्या होता है, डबल इंप्लाइज ना, इफ एंड ओनली का मतलब क्या होता है, डबल इंप्लाइज, तो डबल इंप्लाइज का सिंबल लगा दिया। इट इज अ रोम्बस मतलब क्वाड्रिलेटरल इज अ रोम्बस, उसको क्या दे दिया, क्यू। तो ये हमारा क्वेश्चन का कंडीशन दिया है, ठीक है, कंडीशन दिया है। इसका हमें क्या निकालना है, नेगेशन निकालना है। तो नेगेशन कैसे निकालोगे, इसी के बाहर क्या लगा दो, नेगेशन लगा दो, ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। अब इसी को आपको सॉल्व करना है तो कैसे करोगे, नेगेशन ऑफ पी क्या हो जाएगा, यहाँ इक्वल टू ना, तो ये आपका एक, ये आपका एक, एक तरह से थियरम है, ठीक है, या एक तरह से फॉर्मूला आप बोल सकते हो। पी एंड क्यू का, पी और मतलब पी डबल इंप्लाइज क्यू का क्या होता है formula, P and negation of Q और Q and negation of P, ठीक है। तो ये आपको प्रॉपर्टी है, ये आपको प्रॉपर्टी याद रखनी है। अगर इसको सॉल्व करना है, इसको समझना है कैसे किया है, तो प्रीवियस एक्सरसाइज में चले जाओ 1.2 में, वहाँ पे मैंने ट्रूथ टेबल बना के सॉल्व किया है, तो वहाँ से ही ये आया है, ठीक है। तो उसका ज़रूर प्रीवियस एक्सरसाइज मेरा देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये लास्ट क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे क्या दिया है, if it is a raining, if it is raining then we will go and play football. तो इफ इट इज रेनिंग को हमने क्या ले लिया, पी ले लिया। Will go and play football, तो विल गो को हमने क्यू ले लिया, प्ले फुटबॉल को क्या ले लिया, आर ले लिया। तो तीन तरह के यहाँ पे स्टेटमेंट एक में बन गए। पहला क्या है, इफ इट इज रेनिंग, दूसरा वी विल गो, क्यू ले लिया, एंड प्ले फुटबॉल को क्या ले लिया, आर ले लिया, ठीक है। तो तीन आ गए। तो इसको लिखोगे कैसे, कैसे दिया है, if it is raining will go, तो पी को क्या लिखोगे पहले, इट इज रेनिंग, ठीक है। फिर इफ आ गया ना, तो इसे सिंगल इंप्लाइज कर दिया, इफ आया इफ, इसे हमने सिंगल इंप्लाइज किया। फिर विल गो एंड प्ले, तो मतलब विल गो को क्या लिया था हमने, क्यू लिया था ना, और बीच में क्या आ गया, एंड आ गया। तो देखो मैंने यहाँ एंड ले लिया, एंड विल गो क्यू है और यहाँ पे एंड आ गया, तो मैंने क्या ले लिया, एंड। प्ले फुटबॉल को क्या दिया है हमने, आर, तो इसलिए आर दे दिया। तो ये आपका क्वेश्चन के हिसाब से कंडीशन हो गया। इस कंडीशन का क्या निकालना है आपको, नेगेशन, तो इसके बाहर क्या लगा दो, नेगेशन का सिंबल, ठीक है। तो नेगेशन का सिंबल लगा दिया। अब इसको सॉल्व करो, कैसे सॉल्व करोगे, P implies Q and R, ठीक है। तो नेगेशन ऑफ पी, यहाँ पे नेगेशन ऑफ पी और इम्प्लाइज, इम्प्लाइज की जगह पे क्या आ जाता है, ये प्रॉपर्टी, ये भी प्रॉपर्टी है, इसकी जगह पे क्या आ जाता है, डायरेक्ट पी एंड, क्या आ जाता है, पी एंड नेगेशन, तो क्यू और आर, मतलब पी इम्प्लाइज कुछ भी चीज़ दिया रहेगा तो उसका नेगेशन कभी भी क्या होता है, पी एज इट इज रहता है, और ये नेगेशन किसको लग जाता है, इम्प्लाइज को लग जाता है। इम्प्लाइज चेंज किसमें हो जाता है, एंड में, और ये नेगेशन फिर ये जो बाहर क्यू और क्यू एंड आर है ना, उसके बाहर आ जाता है नेगेशन, ठीक है। पी एज इट इज रहेगा, एंड एज इट इज रहेगा। अब ये नेगेशन किसको मल्टीप्लाई होगा, क्यू को, तो क्या हो जाएगा, नेगेशन ऑफ क्यू। अब इसी नेगेशन का हम एंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, और इसी नेगेशन को आर के साथ करेंगे तो क्या हो गया, नेगेशन ऑफ आर, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर से रिपीट कर देता हूँ, कभी भी नेगेशन ऑफ पी इंप्लाइज कोई भी स्टेटमेंट होगा तब उसका नेगेशन क्या होगा, पी एज इट इज रहेगा, इंप्लाइज की जगह क्या आ जाता है, एंड आ जाता है, ठीक है। और ये जो भी स्टेटमेंट होगा इसके बाहर क्या आ जाता है, नेगेशन। तो पी ऐसे ही रहेगा, एंड ऐसे रहेगा। अब नेगेशन का क्यू के साथ तो क्या आएगा, नेगेशन ऑफ क्यू, नेगेशन का एंड के तो क्या हो जाएगा, और नेगेशन ऑफ आर के साथ तो आ जाएगा नेगेशन ऑफ आर। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको ये एक्सरसाइज समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर दो, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर आप नए हो। जल्दी से जल्दी इस चैनल को ग्रो करा दीजिए, क्योंकि मैं इसमें कंटिन्यूस अपडेट देने वाला हूँ आपको रिगार्डिंग महाराष्ट्र बोर्ड। साथ ही साथ आपको फिजिक्स, chemistry, Maths के मैं नोट्स प्रोवाइड करते रहूँगा और उसकी टीचिंग भी मैं कराते रहूँगा, ठीक है। तो प्लीज़ ग्रो कीजिए, प्लीज़ मुझे हेल्प कीजिए चैनल को ग्रो कराने में, क्योंकि आप लोग चैनल पे आते तो हो लेकिन लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ठीक है। सपोर्ट कीजिए मुझे ताकि मैं भी इसी तरह अच्छी वीडियोस बनाते रहूँ। Thank you for watching this video. हम अगले वीडियो में मिलेंगे। बाय।